पेज दोटिंग भी एक एडवांस फेक्टर है जो गूगल बड़ी सीरियस्टी नोट करता है गूगल स्पीड के बारे में और यूजर इस्पीएंस के बारे में इतना कॉंशियस है कि गूगल ने स्पेश स्पीड को एसी ओ कर रेंकिंग फेक्टर बना दिया और अगर आपकी वेबसाइट अच्छी लोड या जल्दी लोड नहीं होगी आपको गूगल पेनल्टी डालेगा पहले कुछ हरसे पहले तक गूगल ये जो जो जरूर कहता था कि आप स्पीड आप्टिमाइज करें आपको बेनिफिट मिलेगा लेकिन उसे सजा अभी मतयन नहीं की थी यनिए अभी उसने पेनल्टी डिसाइड नहीं की थी अब उसे ने कहा है कि जी मैं बकाइदा पेनल्टी डालूँगा उस वेबसाइट को जो करे टाइम पर या जल्दी लोड नहीं होगी Google Page Speed किन-کिन चीज़ा पर depend करती है उसमें कुछ चीज़ें आ जाती है जो आपके मेंसे वेबसाइट का लोड कितना है मतलब आपने वेबसाइट के वपर क्या-क्या डाला है, उसमें कितने images हैं, कितना content है, उसका length क्या है उसके बाद आपका सर्वर क्या है, सर्वर से मुराद कि आपने HC hosting लिया है, बुरी hosting लिया है, आप पाकिस्तान से website खोर रहे हैं, लेकिन सर्वर आपका US में है तो इतनी लंबी call जाती है, वहाँ से call वापस आती है, यह हमें पता तो नहीं चलता लेकिन यह कुछ second का gap आता है, असल में यह call बहुत लंबी हो जाती है इसको कैसे solve करना होता है, उसके बाद यह कि आपने content डाला, उसका size क्या था आपको याद होगा जब हमने image SEO पड़े थी, उसमें image की size को optimization की बात की थी असल में वो image का size भी optimize होगा, तो बाकी size भी optimize होगा तो पूरे page का size optimize होगा पूरे page का size optimize होने से क्या फाइदा होगा, कि हमारी page की speed अच्छी होगी और Google हमें अच्छी ranking देगा और अगर हम नहीं optimize करेंगे, हमारे competitor की page की speed अच्छी होगी और Google उसको अच्छी ranking देदेगा So again, ये काम ऐसा है कि जो आप नहीं कर सकेंगे, जो आपके department में fall ही नहीं करता है ये development का काम है, ये website बनाने वालों काम है, कि वो अच्छी code लिखें, वो चीज़ें optimize करें और designer का काम है कि आपको अच्छी images दे, optimize करके दे, लेकिन आपकी responsibility होगी कि आप उनको उनसे ये काम करवाएं आप उनको guide करेंगे कि ये चीज SEO पे effect कर रही है और हम ये करके दो आपने उनको अराम से या client से discuss करना है कि ये SEO में negative impact हा रहा है, हमारी page की speed डाउन जा रही है और हम page की speed बेतर करेंगे Normally, मेरे experience के मताबएक दो चीजें, दो वजुहात हैं जिसके कभी लोग इसको fix नहीं करते है एक चीज ये, कि उनको पता ही नहीं होता कि ये एक इतना important factor बन गया है कि actually आप इससे rank भी कर सकते हैं और अगर आप इसको नहीं करेंगे optimize तो आप इससे penalty भी आपको मिलेगी दूसरी, दूसरी reason ये होती है कि client को शायद पता भी हो, आपको शायद पता हो लेकिन लोग इसको करने के मारे, मतलब कि इसको चूँके थोड़ा सा hectic हो जाता है इसको चेक करने के गूगल ने खुद ही टूल दिया है, जिसका नाव गूगल पेशस्पीड insights है अगर आप गूगल पेशस्पीड insights जूस करेंगे तो गूगल आपको पेज का स्कोर बताएगा कि आपके पेज के ओपर क्या-क्या लोड़ हुआ और उसने क्या क्या प्राब्लम्स देखी हैं और उसका आपको solution भी बताएगा कि भाई ये ये चीज़ें optimize करो तो आपका score बढ़ जाएगा ये आपको 100 में से score देता है इसमें 100 mobile पे और desktop दोना पे देता है अभी हम इसको discuss इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि मैंने पूरा एक topic इस tool के उपर रखा है मैं आपको hands-on practice करवाऊंगा कि किस तरह से आप page की speed टेस्ट करेंगे और उसको किस तरह से आप बार में developer के हवाले करेंगे कि वही ये चीज़ें optimize करो इसको हम सब एक पूरे session में करेंगे तो अभी सिर्फ आप इतना समझ ले speed एक बहुत important factor है अगर आपके page की speed slow है ये वो advanced one page optimization factors में से included है जिसमें आपको developer की help चाहिए होगी और मैं चाहता था कि मैं आपको ये explain करतूँ ताकि आपको पता हो कि ये भी हमने देखना है चाहे developer आपको है या नहीं है आपके पाजब होगा आप उससे ये काम करवाएंगे नहीं होगा तो आप hire करके फिर ये काम करवाएंगे